साथियों, हौसले से भरा हुआ अपने लक्ष्यों के प्रति समर्पित भारत सिर्फ क्रिकेट की फील्ड पर दिखता है ऐसा नहीं है। आप भी तो इसी ही एक तस्वीर है। आप आत्मविश्वास से, सेल्फ कॉन्फिडेंस से भरे हैं। आप लीक से हटकर सोचने और चलने में डरते नहीं हैं। आपके जैसे इसी युवा ऊर्जा ने कोरोना के खिलाफ अपनी लड़ाई में ही भारत को बहुत मजबूती दी है। आपको याद होगा, इस लड़ाई की शुरुआत में ऐसी आशंकाएं जताई गई थी कि इतनी बड़ी आबादी वाला भारत resources के अभाव में कोरोना से तबाह हो जाएगा। लेकिन भारत ने दिखाया कि रिजॉल्व और रेजिलियंस अगर आपके पास है तो resources तैयार होते देर नहीं लगती। भारत ने यही किया। भारत ने हालत से समझौता करने के बजाय मुसीबत बढ़े इसका इंतजार करने के बजाय तेजी से फैसले लिए, प्रोएक्टिव होकर फैसले लिए। इसी का परिणाम है कि भारत वायरस से ज्यादा प्रभावी रूप में बढ़ पाया, प्रभावी रूप से लड़ पाया। मेड इन india सॉल्यूशन से हमने वायरस के फैलाव को कम किया, अपने हेल्थ इंफ्रा को बेहतर किया। अब हमारे वैक्सीन से जुड़ी रिसर्च और प्रोडक्शन की क्षमता भारत के साथ साथ दुनिया के अनेक देशों को सुरक्षा कवच का विश्वास दे रही है। अगर हम अपने वैज्ञानिकों, अपने रिसर्चर्स, अपने स्कॉलर्स, अपने साइंटिस्ट, अपनी इंडस्ट्री की ताकत पर भरोसा ना करते तो क्या ये सफलता संभव हो पाती? और साथियों, सिर्फ हेल्थ सेक्टर ही क्यों, हमारा डिजिटल infrastructure ही लीजिए। अगर हम भी ये मानकर बैठ जाते कि भारत में लिटरेसी के अभाव में डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर और डिजिटल लेन देन संभव नहीं है, तो क्या कोरोना जैसे संकट में सरकार गरीब से गरीब तक इतने प्रभावी ढंग से पहुंच पाती? आज जिस फिनटेक में, डिजिटल इंक्लूजन में हम दुनिया के अग्रणी देशों में शामिल हैं, वो क्या कभी संभव हो पाता? आज का भारत समस्या के समाधान के लिए एक्सपेरिमेंट से भी नहीं डरता और बड़े स्केल पर काम करने से भी पीछे नहीं हटता।
सबसे बड़ा बैंकिंग इंक्लूजन अभियान भारत में हो रहा है। टॉयलेट बनाने का सबसे बड़ा अभियान भारत में। हर गरीब परिवार को घर देने का अभियान भारत में। घर घर जल पहुंचाने का सबसे बड़ा अभियान भारत में। सबसे बड़ी हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम भारत में। और अब सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान भी भारत में। इन सब का बहुत बड़ा लाभ north east को हुआ है, Assam के लोगों को हुआ है। ऐसे कार्यक्रम तभी चल सकते हैं जब देश और समाज आत्मविश्वास से भरा हो। देश यथास्थिति को बदलने के लिए, इनोवेट करने के लिए पूरी शक्ति लगा रहा हो।